नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वावत है vampirehub.com की ओफिसील यूटूब चैनल पे और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग वीडियो इस्टार्ट करने से पहले एक आवस्यक सुचना हमारे यूटूब चैनल पे गिववे चल रहा है जिसमें पार्टिसपेट करने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है लाश्ट में एक सवाल आएगा जिसका जवाब देकर आप बन सकते हैं सर्प्राइज गिफ्ट विनर सर्प्राइज गिफ्ट आपको मिलेगा हर सो मुहर को क्योंकि हमारे चैनल पे वीकली गिववे चलता है दोस्तों कैसे हो आज हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की वो कमाल की है यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जिस vacancy की वो आई है दिल्ली हाई कोट के डिपार्टमेंट से दिल्ली हाई कोट में काफी बड़ी भरती आई है जिसके लिए सारे गेजवेट्स पीज़े डिडिरी होल्डर अपलाई कर सकते हैं और इसके लिए स्टार्टिंग सैलरी मिलती है 25,000 रुपए पर मन्त और यहाँ पर उपसाहिक के पद हैं जिसके लिए ओल इंडिया से कैंडिडेट्स अपलाई कर सकते हैं मेल और फिमेल दोनों ही अपलाई कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए गल्स को जरूर से अपलाई करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर उपसाहिक के पद है और गल्स के लिए कमफर्टेबल जाब है तो गल्स आप जरूर से अपलाई करें तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस vacancy के complete details और आपको बताते हैं कि आप इसके लिए कैसा apply कर सकते हो लेकिन उससे पहले attendance लगा दें वीडियो को like कर दें अपनी दोस्तों के साथ facebook पे whatsapp पे हर जगा share कर दें और अगर आप नए महमान हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर लें चलिए जानते हैं इस vacancy के complete details दोस्तों मच के अपने website पर और इस vacancy को apply करने का link में आपको तब दूँगा जब इस वीडियो पर 500 like हो जाएंगे तो दोस्तों आप लोग सभी लोग इस वीडियो को जरूर से like करें 500 like होते ही आपको link मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पर recruiting body है दिल्ली high court और total vacancy is 60 पोस्ट का नाम में junior judicial assistant technical से यहाँ पर job type है permanent basis और यहाँ पर कोई experience नहीं माग गया है आयू सीमा है general के लिए 18 से 42 साल, OBC के लिए 18 से 45 साल, वहीं SCHT के लिए 18 से 49 साल salary यहाँ पर मिलती है 25,000 रुपे पर month starting salary और यहाँ पर application fees भी है यहाँ पर general OBC के लिए application fees से 30 रुपे वहीं SCHT ex-serviceman PWD के लिए application fees से 1,5 रुपे है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आचके giveaway question है नेतरदान में किसका दान किया जाता है आपके options है cornea, retina, iris या फिर इनमें से कोई भी नहीं अपनी जवाब comment box में जरूर दें और आप बन सकते हैं एक surprise gift winner चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगर बात करें इसके qualification की तो इसके लिए apply कर सकते हैं BCA, BSC Computer Science, BSC Honors Computer Science, B-Tech Computer Science, MCA, MSC Computer Science, M-Tech Computer Science with 50% marks वाले candidates selection यहाँ पर बेश्ट है written exam, interview पर job location रहेगी डेली और apply करने का date है चार जनवरी से लेकर 23 जनवरी के बीच में और apply करने का link सो कर रहा है